गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स गजिव एक रहती हैं तो सबसे पहली जो सीज न के बारे में बात करेंगे хिर बात करेंगे इन सब के बारे में यह सारी चीजे किसे लिवां राथि है और अप्रोच के अंदर कंधरैंड आपव benefits सबसे पहले सेमियो केमिकल्स के बारे में पढ़ेंगे कि क्या होते हैं, फिर इनके टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, दो टाइप के होते हैं, फिर पढ़ेंगे अट्रेक्टेंट के बारे में क्या होते हैं, रीपेलेंट क्या होते हैं, एंटिफिडेंट क्या होते हैं, आ इंट्रोडक्शन की कि बायो रेशनल जो है उसके अगर बात करें इंट्रोडक्शन की तो क्या होता है बायो रेशनल तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे तो बायो रेशनल वर्ड से ही जैसे पता है दो चीज से मिला है बायो और रेशनल से बना है इसमें क्या होत एसी अप्रोच को यूज करते हैं, जिसके अंदर इन्वायरमेंट को कम से कम लोज हो, प्लस जो भी केमिकल हम यूज कर रहे हैं, किसी पेस्ट को मारने के लिए, वो क्या होता है, किसी बायो प्रोडक्ट से, किसी नेचुरल चीज से जो है, निकाला जाता है, जैसे हो सकता है वो इंसेक्ट से हो, प्लांट से हो, तो वो सारी चीज जो किसी अंदर आएगी, बायो रेशनल के अंदर, तो अब्जेक्टिव देख लिए इसका, the main objective of the approach, इसका main objective जो है, वो क्या है, to optimize pest control in an economically, यानि कि जो आर्थिक दरश्टी से देखा जाए, तो खर्चा बहुत कम आन चीज़े, and ecologically, environment की दरश्टी से देखें, तो भी क्या होना चीज़े, अच्छा साबित होना चीज़े, यानि कि इसका कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं पढ़ना चीज़े, environment के उपर, the term bio-rational is derived from two words, दो वर्ट से मिलकर बना है, biological और rational से, ठीक है, referring, इसका मतलब क्या होत है, pesticide of natural origin, अभी बात की थी हमने, natural origin की, यानि कि जो pesticide है, उनकी उत्पती कैसे होगी, किसी natural चीज़े, plant से, या naturally जो insect बगेरा पाए जा रहे है, उनसे, that have limited, जो limited है, और जिनका कोई भी adverse effect नहीं होता, किसी भी other species के उपर, समझे बात को, यानि कि इनका कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं होगा, किसी ऐसी species के उपर, जो हमारे लिए फाइदे मन्द है, या फिर जो non-target है, कहने का मतलब, या फिर beneficial organisms जो है, तो ये क्या कहलाता है, biorational, इसके अंदर एक एक करके बात करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं, semiochemicals की, तो semiochemicals किसको बोलते हैं, ये वो chemical compound होते हैं, जो क्या है, एक insect species के द्वारा secret किये जाते हैं, ठीक है, जिनका अब ये हो सकता है, inter-specific हो, या फिर intra-specific हो, दोनों हो सकते हैं, इंटर और intra का मतलब क्या है, यानि कि inter-specific का मतलब है, दो अलग-अलग species के बीच में, और intra का मतलब है, एक species के अलग-अलग जो organisms हैं, उनके बीच में, तो intra और intra दोनों हो सकते हैं, ऐसे organic compound, जो insect के द्वारा secret किये जाते हैं, जिनका positive या negative दोनों effect होता है, किसी भी species के उपर, देखे, small organic compound, which are used by insect, insect के द्वारा use होते हैं, for intra and inter-specific communication, inter-species या फिर intra-species के बीच में, communication के लिए, ठीक है, अब ये किस किस के हो सकता है, communication हो सकता है, वो food के लिए हो, भोजन के लिए हो, हो सकता है, sexual partners के लिए हो, meeting के लिए, या फिर हो सकता है, वो protection के लिए हो, खुद के बचाव के लिए हो, defense के लिए हो, तो ये सारे जो हैं, किस के अंदर आएंगे, semi-chemical के अंदर, from natural enemies and adverse environmental condition, ठीक है, अब देखिए ये नग्या, semienous chemical होता क्या है, खीक है, अब इसके बारे में आगे कि करेंगे, जो वर्ड है semi-chemical, ये दो चीज़ां से Greek वर्ड है, दो चीज़ां से मिलकर बनाए, एक तो semi-man, Greek word है, semi-man से मिलकर बनाए, इसका मतलब क्या होता है, sign या फिर, signal, sign या सिगनल, यानि कि, semi-chemical का मतलब किया ऐसा chemical जो किसी species में दूसरी species या उसी species के दूसरी सदेश्यों को कोई signal देता है अब हो सकता है वो defense के purpose से हो या फिर उनको एकठा करने के लिए वो एक जगह पे तो ये सारे जो है आगे बात करेंगे एक एकर के इनकी तो ये common अगर बात करें सेमियो केमिकल क्या है तो उसके बारे में है अब देखिए classification सेमियो केमिकल का इसका classification जो है इनको mainly दो बागों में बाठ सकते है एक तो हो गया फिरोमोन और एक हो गया ऐलीलो केमिकल अब difference क्या है इसमें देखिए फिरोमोन ऐलीलो केमिकल में फिरोमोन होते हैं इंट्रा स्पीसीज यह होते हैं इंट्रा स्पीसीज यानि कि एक ही स्पीसीज के अंदर होंगे और यह होते हैं इंट्रा स्पीसीज यानि कि दो अलग अलग स्पीसीज के बीच में जो है वो होंगे अब यह पॉजिटीव भी हो सकते हैं और ने हैं जिनका तुरंट अफेक्ट होता है यानि कि एक ही स्पीसिस के अंदर किसी दूसरे जो और जो और गिनिजम है उसके उपर तुरंट इसका प्रभाव होगा फास्ट इसको बोलते हैं रिलीजर इसके अंदर क्या क्या आ जाते हैं सेक्स और अगरिकेशन हो गया अलारम फिर्य हो गया और हो गया और अपट्रेंट क्या हुता है इनके बारवें बात करेंगे एक एकर आशन में और प्रईमर और जैसे मेचुरियस्ट किसी इंसेक्ट के अंदर या के development विकास की बात करें या फिर physiological उसके अंदर जो भी changes आते हैं वो सारे crisp phyromons की वज़ा से आते हैं primer phyromon की वज़ा से अब देखिए बात करेंगे phyromons की इनको detail में पड़ेंगे तो कोई भी chemical या उसका mixture जो की क्या है एक organism के द्वारा environment में secret किया जाता है जिसका positive या negative effect होता है दूसरे species पे mainly अगर बात करें phyromon के दर्ष्टी से तो यह हमेसा क्या होता है positive होता है और mainly यह sexual द्रष्टी से यूज होता है यानि कि एक species की female या males के द्वारा secret किया जाता है जो उसी species के दूसरे opposite sex को क्या अट्रैक्ट करता है देखिए इजे chemical और mixture of chemical released by an organism किसी भी एक organism के द्वारा release किया जाता है outside यानि कि body से बाहर environment के अंदर that को specific reaction को यह specific reaction करेगा किसकी उपर जो receive करेगा उसको receiving organism of same species यह देखिए same species मैंने यह लिखा है बता भी दिया आपको same species होगा तो वो क्या होंगे फिरोमोन और अगर species अलग-अलग होगी तो वो क्या हो जाएंगे अब देखिए वर्ड्स की बात करें तो फिरोमोन है यह काल्सन और लोसर ने दिया था इनको एक्टो हर्मोन भी बोलते हैं सबसे important बात है एक्टो हर्मोन बोलते हैं एक्टो हर्मोन क्यों बोलते हैं क्योंकि इनको outside बाहरी जो environment होता है वहाँ पे secret किया जाता है बोडी से इसलिए इनको एक्टो हर्मोन भी बोलते हैं और यह एक्जोक्राइन होते हैं और इजन के अंदर एक्जोक्राइन ग्लेंड के द्वारा जो है विक्सित होते हैं अब देखिए इसमें successful example जो है इन जेनल फिरोमोंस और mostly used for monitoring मैंलि अगर आई पीम की दरश्टी से बात करें तो हम इनको क्या करते हैं monitoring या detection को इनको collect करने के लिए इनको monitor करने के लिए हम यूज लेते हैं अब monitoring का मतलब क्या हो गया कि बहुत सारे जैसे पेस्ट है हमें monitor करना है किसी एक को collect करना है एक जगह पर इकठा करना या उनकी population के बारे में count करना है तो हम फिरोमोंस की दरश्टी से या इनके use से कर सकते हैं for example फिरोमों बाइट ट्रेप यानि कि जो ट्रेप से आते हैं फिरोमों के bites के ट्रेप आते हैं जिनको हम use करते हैं इंसेक्ट के खाने के लिए ट्रेप यूजड फॉर मॉनिटरिंग ओफ पाइरेलिड मौत यह example दिया गया है कि पाइरेलिड मौत हो गया cigarette beetle हो गया या फिर ट्रोगोडर्मा species जो है बनाल में जो लगते हैं तो यह क्या है इनको हम मॉनिटर करने के लिए यूज़ करते हैं फिरोमों का फिर नेक्स देखिए टाइप सो फिरोमों की बात करेंगे कितने प्रकार के होते हैं सबसे पहला है aggregation फिरोमों सबसे पहले तो इस वर्ड का मतलब समझे एग्री केशन का मतलब क्या होता है aggregation का मतलब होता है collect करना, इकठा करना एक जगह पे ठीक है इकठा करना, है ना अब देखिए compounds that release by insects for attract food source अब यह द्यान अगना मेंली इसका जो काम होता है एग्रीगेट फिरुमोन की एग्रीगेशन फिरुमोन वो किसे लिए होते हैं attraction to food source यानि कि जो insect है उसको food source यानि कि भोजन का जो source है उसकी तरफ attract करने के लिए तो आपको दिखा रहे हैं देख लिए आपको पता चल जाएगा यहां पर इसके अंदर एगजम्पल मा आपको बता देता हूं जैसे चींटियों के अंदर होता है आपने देखा होगा कभी भी थोड़ा बहुत चींटि को अगर खाने के लिए कुछ मिल जाए आप मीठे की ब बढ़ा एक स्पीशिप के अंदर जो मेल्स जो होते नर्ज होते उनके दुआरा अधिकतर ये सीक्रेट किया जाता है जरूरी नहीं है लेकिर अधिकतर यह होता है फिर है अब इसमें क्या है कुछ research भी हुई है जिसमें यह पता लगाए गया है कि पानी जो है water ठीक है यह काम करता है aggregation signal के रूप में ठीक है जैसे example के तौर पे element moth में तो इन में क्या होता element moth में water जो है पानी जो है वो signal का काम करता है यानि कि एक जो species का organism होगा वो water के अंदर कुछ phenomenon secret करेगा जो दूसरे वाले हैं उनको aggregate करने का काम करता है same thing ऐसे इस पेस्ट में भी देखी गई है पाइरलीड मोट के अंदर सेम इसमें है water से क्या होता है बाकि दूसरे जो है उसी species के उनको एकठा करने के लिए collect करने के लिए फिर देखिए aggregation phenomenon have been reported for the collioptera order की बात करें तो collioptera, dictioptera, hemiptera, orthoptera order इन सब में क्या है identify किया गया है और इनके use को भी study किया गया है अब देखिए second जो है वो है alarm phyromon थोड़ा थोड़ा है इनके बारे में बस ध्यान रखना कि aggregate phyromons होते क्या है और example द्यान रखना है इनके देखिए फिर है alarm phyromon अब alarm phyromon की बात करें तो देखिए compound that stimulate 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 का मतलब क्या होता है बढ़ावा देना या उत्साना stimulate insects escape और defense escape का मतलब क्या होता है चुड़ाना या बचना किसी से और defense क्या मतलब क्या होता है बचाव करना यानि कि जो alarm phyromon है सबसे पहले अगर alarm word की बात करें तो normally alarm का हम क्यों use लेते हैं हमें सचेथ करने के लिए या माल लेजिए आप सो रहे हो तो अचानक से उठने के लिए तो यानि कि हमें सचेथ करते हैं सेम तिंग इंसेक्ट के अंदूरत की alarm phyromon क्या करते हैं इंसेक्ट को सचेथ करते कि उनके उपर किसी दूसरे बाहरी जो predator है या पर बक्सी है उसका आट अगर नुकसान पहुंचाने की कोशिस करोगे तो वो क्या होगा पहुत सारी एक साथ आपके उपर अटेक कर देते हैं डिफेंस के तरीके से ना खुद का बचाओ करने के लिए ऐसे ही चिंटियों में भी होता है ठीक है तो यह क्या है alarm phyromon अब देखिए यह मेंली कॉमन क और चिंटियों में भी हमने भी बात किये तो इन में क्या होता है alarm phyromon होता है आप देखिए many species of aphid, aphid में भी same thing होता है यह देखिए इस डाइग्राम के अंदर आप देख सकते हो यानि कि एक की लीफ के उपर बहुत सारे aphid जो है एक साथ एक साथ एक खटा हो जाते है किसके वज़े से alarm phyromon की वज़े से ताकि वो किसी दूसरे predator की को है control करने के लिए क्या है उसको defense के mechanism से use कर सके फिर next है sex phyromon, third जो है sex phyromon इसमें क्या होता है एक species जो है उसकी male females की बात करे, females क्या करती है एक phyromon का secret करती है environment के अंदर जिसमें क्या होता है उसी के other males है उसी species के वो उसकी तरफ attract होते है, example में देख लिए सबसे पहले देखिए, compounds that help individuals अलग-अलग जो जीव है उनका help करते है, of the opposite sex to find each other, यहने कि यह क्या घरते है, अपने दूसरे opposite sex जो है उसको पहचानने के लिए या फिर बात करें उसको डूडने के अंदर क्या करती है, यह help करते है, sex phyromon, generally produced by females in most insects, और generally किसके द्वारा यह secret होते है, females के द्वारा, या बात करें, मादा के द्वारा, for example, माली जीए यह female है, तो यह क्या करेगी, environment के अंदर एक phyromon, ठीक है, जो release करेगी, एक्टो आर्मन जो है, sex phyromon जी इनको बोलते हैं, यानि कि इसके अंदर क्या होते है, एक specific chemical compound होता है, जिसकी एक specific smell होती है, जिसकी तरफ क्या होता है, उसकी जो transmission है, उसकी साहिता से क्या है, इसका जो male है, वो क्या होगा, इसकी तरफ attract होगा, और वो क्या है, इसको डूं अब देखिए, lepidoptera, mainly जो क्या है, मैंने अभी जो sex phyromon की बात करें, तो इसकी research होई है, कि mainly एक इसमें use होते है, जो, sorry, lepidoptera जो order है, इसके paste होते है, उनके अंदर mainly जो है, ये काम में लिया जाता है, देखिए, lepidoptera and females produce and release sex phyromon component from, अब देखिए, इसमें क्या होती ह जो कहा पाई जाती है, आठवे और नौवे abdominal segments के अंदर पाई जाती है, जो कि क्या है, attract करती है females को, तो इसका example है, इसके कुछ और example देख लिजिए, sex phyromon के, ये बारग्जा में पूछ लिया जाता है, तो bombicol, इसके हमने बात कर ली थी, silk moth, ठीक है, silk moth, bombex morai, first था mochi plur, या फिर pectin lilyure, ये होता है, pink ball worm से, loop lure होता है, cabbage looper में, spodolure या little lure की बात करें, तो वो tobe को, katerbillar में, spodoptera litur, आउनी के नाम पे रखा गया इनको, heli lure जो होता है, वो होता है, gram pod borer, या बात करें, heli cover पा, आर्मी जे रा, heli cover पा, आर्मी जे रा, तो इन में क्या है, इन से secret होता है, या इनको control करने के लिए, या इनको monitor करने के लिए, काम में लिया जाता है, फिर देखिए, trail phyromon, next जो है, trail phyromon, अब इसमें क्या होता है, मैं लिए अगर बात करें, सबसे best example है, इसका chintia, तो इसमें क्या होता है, ये रस्ता देते हैं, बाकी जो organism हैं, इसी species के, उनको एक क्या है, रस्ता प्रदान करते हैं, कि हमें किस वे में जाना है, किस तरफ जाना है, same thing, honeybee में भी होती है, देखिए, compounds that, components, compound that help to mark the way, यानि कि रस्ते की पहचान करने में मदद करते हैं, to a food source in social insect, food source में, यानि कि किसी खाने वाले भोजन का पता लगाने के लिए, ये क्या करते हैं, उस source का पता लगाने के लिए, दूसरे जो individuals हैं, उसी species के, उनकी help करते हैं, तो इनको क्या बोलते हैं, trail phiromones, to mark the boundaries of a territory, तो ये क्या fix, ले में, आपने देखा हुआ कभी भी चिंटियों को, चिंटियां क क्या एक एक करके, ये क्या करती है, trail phiromone का secret करती है, तो इस chemical की वज़े से क्या है, ये एक दूसरे की तरफ पीछे पीछे चलती हूँ, एक सीधी रेखा भी चलती है, एक सीधी line में चलती है, इसका मतलब क्या होता है, वो इसको control करती है, वो इसको food source की तरफ लेके जाती कि जो worker होते हैं, वो क्या करते हैं, अपनी species जो पूरी API होती है, या फिर बात करें उनका जो एक box होता है, तो उसके अंदर ये क्या करते हैं, अपने घर के आदर आपने देखा होगा, मदबक्र ही में में क्या होता है, king होता है, queen होता है, drones होते हैं, work student होते हैं, तो बोजन प्रदान करने का या किठा करने का काम किसका होता है वरकर्स का तो वरकर्स क्या करते हैं ट्रैल फिरोमोन काम में लेते हैं यानि कि ये क्या करते हैं एक दूसरे को रस्ता प्रदान करते हैं कि हमें किस वे में जाना है और वहाँ पे हमें कैसे बोजन का पता लगाना है और कैस से उसको ले के आना है तो इसके लिए हेल्प करता है ट्रायल फिरोमन मदुमक्खे में भी सेम थिंग है अधिके इसके एड्वेंटेज लाब क्या क्या है तो सबसे पहले बात तो माइन्यूट क्वांटिटी रिक्वाइड आई पिम के अगर बात करें उसकी दरश्टी से ला क्या है इन्वार्मेंट के अंदर कोई लोस नहीं होता वातावन के अंदर कोई इसका नुक्सान या एड्वर्स अफेक्ट नहीं होता है थार्ड वन स्पीशिस स्पेसिफिक है यह सबसे बेस्ट है स्पीशिस स्पेसिफिक का मतलब क्या है यनि कि सिर्फ उसी जाती के परटिकलर फिरो मॉन सोते हैं जो सिर्फ इस स्पी स्पीशिय के सदस्यों को प्रबाव इतके फिर देखिए labor saving नहें की है क्या करते है अब इनकी स्पी वज़ेसे हम क्या करते है सिंथेटिक यूज़ करते हैं, तो वो क्या है अपने आप इनको मोनिटर करने का काम करते हैं, तो लेबर की बहुत ज्यादा हमें मज़बूरों की आउसेक्टा नहीं होती है, अगर हमें इंसेक्ट को मोनिटर करना है, तो इजी मोनिटरिंग और पैस्ट पॉपिलेशन, इजिली इनको monitor कर सकते हैं, इनके साहिता से एक जिगा इखटा भी कर सकते हैं, फिर है best suited in IPM, और IPM के अंदर सबसे best है, इसको use करके हम insect को जो है एक जिगा इखटा कर सकते हैं, उनके behavior के बारे में जान सकते हैं, और main thing तो अगर मैं बात करें, तो इससे क्या होता है, females या males क हम क्या करते हैं, एक जिगा इखटा कर लेते हैं, वहाँ पर उनको जो है, kill करना easy होता है, या उनके generation को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं, ओके, thank you, बाकी जो इसके बारे में हम बात करेंगे, आगे semi-chemical में मैं आपको दो चीज़ बताई थी, phyromons में इतना है, इसको class में बात करेंगे, okay, thank you.